पहली घूंट पीते ही आपकी वॉमिटिंग बंद हो जाएगी, पेट दर्द बंद हो जाएगा, गैस, घबराहट, वॉमिटिंग, खट्टापन जो फील होता है, छाती में आपको जलन, गले में जलन जो फील होता है, वो आपका एक घूंट लेने में ही खत्म हो जाएगा। ये आपको डिहाइड्रेशन से भी बहुत हद तक बचाती है। पार्टी के धड़ाधड़ चाट, पपड़ी, दही बल्ले सब कुछ पेल दिए, अच्छे से खा लिए भरपूर, ना देखा अचार ना देखा पापड़, भर भर खा रहे हो, मिसी रोटी होगी, पकवान हो गए, सब भर के खा रहे हो, लेकिन खाने के बाद इनकी तरह यही हाल खराब हो जाता है। पेट में अफारा आ जाता है, चेहरा खराब हो जाता है, उल्टी आती है, सर दर्द हो जाता है, सारा खाया पिया वेस्ट हो जाता है। तो अगर आपको भी इस तरह की परेशानियां होती है तो आपको केवल एक ऐसी चीज बताने वाला हूँ जो कि आप पार्टी से आने के तुरंत बाद पी लेंगे तो आपको कभी भी ऐसी परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो करना आपने क्या है कि सबसे पहले आपने तकरीबन दो गिलास जितना पानी ले लेना है और दो गिलास पानी को पहले अच्छे से आपने उबलने देना है। जब बिल्कुल अच्छे से उबल जाएगा, कुछ चीजें आपको इस थाली में दिख रही होंगी, कॉमन आइटम है, आपको दिख भी रही होंगी, कुछ चीजें आपको समझ भी नहीं आ रहा होगा क्या है। सबसे पहली चीज जो आपने क्या करनी है वो है सौंफ। सौंफ तकरीबन आप देख रहे हैं मैंने दो चम्मच के आसपास सौंफ लिया है। आप भी सेम उबलते हुए पानी में दो चम्मच सौंफ डालेंगे, एक चम्मच जितना आप अजवाइन डालेंगे, एक चम्मच जितना आप काला जीरा जो मसाले वाला जीरा है वो डालेंगे और साथ में तकरीबन दस से पंद्रह पत्ते आपने पुदीने के ले लेने, ताजा पुदीने के। अगर आपके पास सूखा पुदीना है तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आपने क्या करना है, तकरीबन एक चम्मच पुदीने का डाल लेंगे इसी के अंदर और इसको अच्छे से आप उबाल लेंगे। इतना उबालना है आपने कि ये पानी जो आपने दो गिलास लिया था वो आपका आधा गिलास पानी रह जाए। अब अगली चीज जो आपको इसमें दिख रही है ये काला काला सा, ये है चिया सीड। आपको ये दिख रहा होगा चिया सीड है। आपने क्या करना है, ये चिया सीड जितनी देर में आपका ये उबल रहा है उतनी ही देर में आप इसको पानी में डालेंगे। आप ये देख रहे हैं मैंने तकरीबन इसको ये पाँच से दस मिनट पहले ही भिगोने रखा था और भिगोने के बाद ये आप इसमें डालेंगे। अब ये भिगोना शुरू हो गया। जितनी देर में आपका ये काढ़े वाला पानी, टी जो है आपकी वो उबलेगी, उतनी देर में आपका ये फूल के रेडी हो जाएगा। उसके बाद जैसे ही आपका टी रेडी हो जाता है, रेडी होने के बाद आप उसको छानिए। छानने के बाद उसमें तकरीबन आधा चम्मच जितना काला नमक डाल लेंगे और साथ में एक नींबू आप निचोड़ लेंगे। अगर उस टाइम पे आपको लगे कि आप ब्लड प्रेशर की मरीज हैं, बी पी आपका हाई रहता है, तो आप उस टाइम पे नमक का सेवन नहीं करेंगे, नींबू का ही सिर्फ सेवन करेंगे। और अगर आपका बी पी बिल्कुल नॉर्मल रहता है, आप नॉर्मल उसी में आप ये सेंधा नमक डालिए, ऐड कीजिए। पीते ही, केवल पहली घूंट पीते ही आपकी वॉमिटिंग बंद हो जाएगी, पेट दर्द बंद हो जाएगा, गैस, घबराहट, वॉमिटिंग, खट्टापन जो फील होता है, छाती में आपको जलन, गले में जलन जो फील होता है, आंखों पे भारीपन आना शुरू हो जाता है, वो आपका पहले केवल घूंट एक घूंट लेने में ही खत्म हो जाएगा। और एक गिलास पीजिए। कोशिश कीजिए कि आप उसको पीते टाइम अपना नाभि सेंट्रल एरिया यहाँ से शुरू कीजिए और एंटी क्लॉकवाइज मतलब कि उल्टा इसको घुमाइए, ताकि आपका ये जहाँ पे गैस रुका हुआ है, क्योंकि हमारी बड़ी आंत जो है वो इस डायरेक्शन में घूमी हुई है, तो जैसे ही आप इसको मूवमेंट में रखेंगे आपका गैस्ट्रिक प्रेशर जो है वो डाउनवर्ड जाएगा, गैस रिलीज होगी, यूरिन खुल के आ जाएगा आपका। उसके बाद बिल्कुल आधे घंटे में आप रिलैक्स फील करेंगे। इसके अलावा ये एक ऐसी रेमेडी है कि आप इसको चाय की जगह यूज कीजिए। जो लोग बहुत ज्यादा एडिक्टेड रहते हैं चाय पीने के, सुबह में बना लीजिए, रेडी कर लीजिए, एक कप सुबह में पीजिए। ऐसे करते दिन में जितनी बार भी आपको चाय की रिक्वायरमेंट रहती है, खास करके मानसून के महीने में जिस टाइम पे हमें ज्यादा डिहाइड्रेशन की दिक्कत रहती है, तो ये आपकी बॉडी को हाइड्रेटेड रहेगा। बात जब हाइड्रेटेड की आती है तो चिया सीड अपने वजन के आप देख रहे होंगे, इसका नॉर्मल इतना सा बहुत छोटा सा वजन है, बहुत बारीक सा है, आपको नॉर्मल बहुत मुश्किल से ये दिख रहा होगा वीडियो में भी। ये अपने साइज के बीस गुना पानी अपने आप में एब्जॉर्ब कर सकता है और एब्जॉर्ब करने के बाद ये कुछ आपको ऐसा दिख रहा होगा, इस तरफ आप देख सकते हैं, इसमें इसने अपने अंदर काफी हद तक पानी एब्जॉर्ब कर लिया। तो ये जो चीज है ये आपको डिहाइड्रेशन से भी बहुत हद तक बचाती है। आप इसको ऐसे यूज कीजिए और इन जैसे परेशानियों से दूर रहे।